दोस्तों, अगर आप खेल खेल में पैसा इनकम करना चाहते हैं, मज़ा ले लेकर इनकम करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए देखना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, अगर आप घर बैठे एक प्लेयर बनना चाहते हैं और बहुत सारा पैसा इनकम करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ज़रूरी है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कैसे आप एक facebook gaming लाइव स्ट्रीमर बन सकते हैं या facebook gaming वीडियो क्रिएटर बन सकते हैं। इसी के साथ इसी वीडियो में हम आपको ऐसे चार Software के बारे में बताने वाले हैं जिसको यूज़ करके आप अपना facebook gaming live stream कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, welcome to a new video. दोस्तों, अगर आप सोच रहे हैं आपके पास एक गेमिंग पीसी नहीं है तो आप कैसे एक लाइव स्ट्रीमर बन सकते हैं, कैसे एक वीडियो कंटेंट क्रिएटर बन सकते हैं, तो मैं आपको बताना चाहूँगा शुरू शुरू में आपको पीसी का कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास फंडिंग है तो आप खरीद सकते हैं, शुरू कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है, आप mobile से भी शुरू कर सकते हैं। mobile वालों के लिए भी ऑप्शंस है। आजकल ऐसे बहुत सारे ऐप्स है जहां पर आप उसको यूज़ करके आप फेसबुक लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। कुछ कुछ फीचर्स जो एनेबल नहीं होता है, लेकिन फिर भी आप उसको इस्तेमाल करके एक बड़ा गेमिंग क्रिएटर बन सकते हैं। कोई भी काम शुरू करना ज़रूरी है। अगर आप सोचते रहेंगे तो सोचते ही रह जाएंगे, कभी शुरू नहीं होगा। अगर आप गेमिंग क्रिएटर बनना चाहते हैं, चाहे लड़का हो या लड़की, कोई भी गेमिंग वीडियो क्रिएटर बन सकते हैं। और वहाँ पर फेस दिखाना ज़रूरी नहीं है। अगर आप अच्छा बोल सकते हैं तो उसको इस्तेमाल करके आप एक गेमिंग क्रिएटर बन सकते हैं, क्योंकि बोलने से जो आपका ऑडियंस है वो आपके साथ ज़्यादा जुड़े रहेंगे। अगर आपको बोलना नहीं आता है तो म्यूज़िक देकर आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं। लेकिन आपको बताना चाहूँगा, कोई भी काम अगर शुरू करना है, गेमिंग कंटेंट क्रिएटर बनना चाहते हो तो देर मत कीजिए, इसी वीडियो को देखिए, तुरंत शुरू कर दीजिए, आज ही से शुरू कर दीजिए। आपका वीडियो जितना भी अच्छा हो, जितना भी ख़राब हो, उससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। लेकिन अगर आप शुरू नहीं करेंगे तो कभी शुरू कर नहीं पाएंगे। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप लोग वीडियो तो देख रहे हो लेकिन वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हो। अगर आप लोग लाइक नहीं करोगे तो मुझे मोटिवेशन कैसे मिलेगा, आप लोग के लिए नए नए वीडियो कैसे लेकर आएंगे। और दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए। अगर आपको कुछ पूछना है तो मेरा Instagram हैंडल में जाकर आप मुझे पूछ सकते हो। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो के मेन सेक्शन में चलते हैं। दोस्तों, मैं फेसबुक का जो ऑफिशियल पेज है वहाँ पर मैं आ चुका हूँ, facebook gaming ऑफिशियल पेज, और वो जो लिंक आपको ऊपर में क्लियर दिख रहा है। आपको फेसबुक लाइव स्ट्रीम करने के लिए जस्ट थ्री स्टेप पर करना होगा। नंबर वन, आपको एक पेज चाहिए। अगर आपके पास पेज है तो उसी पेज से आप शुरू कर सकते हैं। अगर आपके पास पेज नहीं है तो आप दूसरा एक नया पेज बना सकते हो। पुराना पेज में आप काम करना चाहते हो तो उसको एडिट करके उसका जो कैटेगरी है वो आप चेंज कर दीजिए। थ्री डॉट में जाकर, सेटिंग्स में जाकर उसका कैटेगरी चेंज कर दीजिए।
और उसके बाद स्टेप नंबर टू है, जो जो सॉफ्टवेयर्स आपको चाहिए वो है number one Streamlabs, O B S, xsplit, streamelements. और ये चार सॉफ्टवेयर फेसबुक खुद रिकमेंड कर रहे हैं और ये चार सॉफ्टवेयर पीसी से आप अपना लाइव है उसको कर सकते हो। उसके बाद स्टेप थ्री है Go Live. लाइव करने के लिए आपको डायरेक्टली जाना होगा। ये जो आप, आपके सामने जो लिंक दिख रहा है क्लियरली, ये जो F B dot G G slash streamer, इसी से आप डायरेक्टली अपना जो लाइव वाला पेज है वो पर जा सकते हो। इसको मैं एक नया टैब में ओपन करता हूँ। अगर आपका पेज लॉगिन है, आपका अकाउंट लॉगिन है तो डायरेक्टली आपको वहीं पर भेज देगा। अगर नहीं है तो आपका लॉगिन एक्सेस मांगेगा। तो मेरा जो पेज है वो पर डायरेक्टली मुझे पहुंचा दिया और पहुंचाने के बाद आपके सामने ये वाला विंडो ओपन हो जाएगा। ये जो आपके सामने पोस्ट और स्टोरी ये वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको इसी के अंदर जाना होगा। ये जो यहाँ पर ये दिखा रहा है, under post choose where you want your live stream to appear, such as your gaming video creator page that your manage, not your profile page. कहाँ पर आप इसको दिखाना चाहते हो वो आपको ऑप्शंस चुनना होगा। तो ये पोस्ट वाला ऑप्शन में जाना होगा। जाने के बाद आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगा और इसी ओपन विंडो से आप लाइव कर सकते हो, ठीक है। और लाइव करने से पहले आपको जो पोस्ट, टेक्स्ट और लिंक है यहाँ पर देना होगा, ठीक है। और कहाँ से आप करना चाहते हो ये और ऑप्शंस जो है पोस्ट, एडॉन्स, फीलिंग एक्टिविटी, ठीक है। अगर स्केड्यूल करना चाहते हो तो स्केड्यूल भी कर सकते हो, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन सेटिंग, आप कितने बजे उसको अपेयर करना चाहते हो लाइव के बाद, वो भी सेटिंग्स आप कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको Go Live सेक्शंस में जाना होगा और Go Live में जाने के बाद आपके सामने ये वाला जो विंडो है मेरा नाम शो कर रहा है और यहाँ पर आप लाइव कर सकते हो, ठीक है। तो Go Live यहाँ पर एक ऑप्शन है Go Live और दूसरा है क्रिएट लाइव वीडियो इवेंट, ठीक है। और यहाँ पर जो ऑप्शन आपको दिखा रहा था लेफ्ट साइड में, choose where to post, post to a page that you manage, और दूसरा ऑप्शन से post to a page, sorry एक number option post to a page that you manage और पोस्ट इन योर ग्रुप, कहाँ पर आप पोस्ट करना चाहते हो, ये ऑप्शंस आपको शो कर रहा है और यही से आप इसको लाइव कर सकते हो। दोस्तों फेसबुक नंबर टू वाला जो टिप्स है वहाँ पर फेसबुक कह रहा है copy and paste the U R L, server U R L and और stream key into the setting of your streaming software, select enable persistent stream key to make future streaming easier. वहाँ पर आपको यू आर एल कॉपी और पेस्ट करके रखना है फ्यूचर पर्पस के लिए। और ये नोट वाला जो ऑप्शन है, जो लाइन है, इसको इस सेंटेंस के ऊपर आप ध्यान दीजिए। Note, please don't share your stream key, anyone who has access to it can stream live to your post. जिसके पास आपका जो स्ट्रीम की है अगर उसको एक्सेस मिल जाए तो उस वो इजीली आपका लाइव स्ट्रीम के ऊपर वो लाइव कर सकते हैं। स्ट्रीम की है वो आपको किसी को देना नहीं है, ये सीक्रेट की होता है, ठीक है। Use your software to start streaming, you will see a preview screen of your stream on Facebook where the server URL and stream key are displayed. जहाँ पे सर्वर यूआरएल आप देंगे वहाँ पर आपका जो लाइव स्ट्रीमिंग है वो प्रीव्यू आपका वहाँ पर शो करेगा। नेम योर स्ट्रीम, आपको स्ट्रीम का नाम देना होगा। Identify the game you are playing, जो गेम खेल रहे हो उसका नाम ये टैग देना होगा, तभी लोगों के पास पहुँचेगा, रीच बढ़ेगा। And add a description so viewers know what to expect from your stream. आपका स्ट्रीम में आप ऐसा क्या है, आप क्या दिखा रहे हो, उसी से आपका जो व्यूअर्स है उसको पता चलेगा। The final step, click go live. तो फाइनल स्ट्रीम वही है, फाइनल स्टेप वो है, आप Go Live में आप सिलेक्ट कीजिए, ठीक है। दोस्तों अगर आप mobile से करना चाहते हो तो आपके पास जो प्ले स्टोर है आपके mobile में, वहाँ पर जाओ और वहाँ पर सर्च करो turnip ऐप, और turnip ऐप को ओपन करके आप अपना mobile से फेसबुक लाइव मतलब गेमिंग लाइव कर सकते हो। और कैसे करना है, कैसे इस्तेमाल करना है, मेरा पुराना एक वीडियो बना हुआ है, उसी वीडियो को देखकर आप सीख सकते हो और लाइव कर सकते हो। मेरा उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पर दे चुका हूँ और कमेंट सेक्शन में भी दिया हुआ है, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हो, सीख सकते हो। दोस्तों वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन प्रेस कीजिए और मेरा Instagram हैंडल में जाकर आप मुझे फॉलो कर सकते हो, पूछना है तो पूछ सकते हो। फेसबुक के बारे में और भी कुछ नया वीडियो देखना है, एलओसी से बचना कैसे, मूवी क्लिप कैसे अपलोड करना है, क्रिकेट वीडियो कैसे अपलोड करना है, कैसे बनाना है, तो हर टाइप का वीडियो मेरे चैनल में दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो में।